Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो आज मैं अपके लिए बहुत अची सि होम रेमडी लेकर आई ही हूं जो कि हमारे ब्लैकेट के लिए तो मेरे बहुत इची सब्सक्राइबर्स हैं उन्हों ने मुझे बोला बहुत सरु क्विज रिक्वेस्ट किया तहा कि मैं एक ब्लैकेट क को बना मुढू तो मैंने सुचा है क्यों है मैं आपको होम रेमेड़ी करते हूं कि आप अपके प्रोड़क्स अवलबल है उनसे आप कैसे अपने ब्लैकेट को रिमूब पर सकते वह भी पर्माजनली अगर आपको दिन तक अप्लाइ करते हैं तो तो अचली स्टार्ट करते हैं कि क्या के इसना प्लाइक शोटा इटिंग पाओडर जो भी कह सकते हैं और यह माने लियावा लइमन तो ज्यादा कूष्णी बसी ब्लैकेट्स करने के लिए पैस्ट बनाना। तो जैसा कि आप देख सकते हैं थो ठोड़ा सा ब्लैकेट्स के लिए एक हम लेते हैं थोड़ी सी कॉंट इसमें लेमन दालेंगे तो जाग आएगा अगर जाग नहीं आ रहा है तो आपका अप्लाइ करना है तो इसको अप्लाइ करना सोडा नहीं है तो एक प्लाइक करना हुआ है तो ऑपने नोस पर और इस एरिया तहु कुछ नहीं नहीं है इसको अप्लाई करना अपने णोस पे क कि इसको ब्लाक pos होते वाइट हेट Jobs होते उसको इसाफे पिजिसको कि साफित करना है आप एक लेयर सी बनानी है ऐसे ठोड़ा है और अपनना लेयर सी बनानी है और सेम आपको यहां पर इभी अप्लाई करना है क्योंकि इस्पेशली जो ब्लैकेट्स वाइट्स होते हैं वह यहां पर होते हैं चीन पर होते हैं और नोस पर होते हैं इस तरीके से और आप इसको थोड़े देर तक छोड़ दीजिए दस मिर तक छोड़ना है इसको लगा के और जब यह ड्राय हो जाए तो आपको इसको क्लीन करना है तो आप जैसा देख सकते हैं सूख गया है ज्यादा नहीं इसको पान से साथ में तक लखना है बहुत देर तक नहीं लखना है उसके बाद आप इसको अच्छे से रप कर सकते हैं आपको इसको आपको इसको आपको इसे राप करना है कि दो मिलेट तक हलके हाथों से रप करना है यह जो एरिया हो तो यह अंदर की तरफ होते इसलिए इसको थोड़ा सा टाइट करके करना वरता है कि उसके बाद आप नॉर्मल वाटर से वाश कर सकते हैं तो चली में वाश करके आपको दिखाती हूँ तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं मेरे नोस पे एकदम क्लीन हो गई है कोई भी ब्लैकेट्स कोई ब्लैकेट्स ने में वाइट रही दिख रहा है क्योंकि मैंने बहुत अच्छे सपमें नोस को रब किया था मितलब लगागने के बाद हलके हातों से और उसको नॉर्मल वाटर से ख्लीन कर लिया था तो यह चोटा सा वीडियो जिसे मैंने बताया को कि आपके ब्लैकेट्स और वाइट्स कैसे रिमूव कर सकते हैं परमानेंटली और वह भी होम रेमेडी कि थू मैंने कोई भी ब्यूटी प्रोड़क्स नहीं उसकि कोई भी आसे चीजे नहीं उसको मैंने मार्केट से खली तो क्योंकि बेकिंग सोडा हर घर में अबलेबल तो फ्रेंट्स आपको कैसे लगा मेरा यह वीडियो आप में जरूर बताएगा अगर अच्छा लगा तो आप मेरे चैलों को सब्सक्राइब करिएगा लाइक करिएगा और कमेंट करके बताएगा कि आपको और आपने अप्लाई किया तो आपको कैसा रिजल्ट इसका मिला और फ्रेंट्स मैं एक चीज़ और कहना चाहूंगे कि आप अगर सोचिए कि एक बार में आपने अप्लाई किया और एक बार में आपके ब्लाइक से वाइट चलेगा तो ऐसा नहीं होता है आपको इसको पर्मानन कंटिनियूस अप्लाई करना है अट लीस्ट वीक में तीन स है तो